नमस्कार दोस्तों, मैं नरेश चौक से और आज के वीडियो में हम Flow chart के सिंबल समझने वाले हैं। जिन सिंबल्स का हम Flow chart में यूज़ करते हैं आज उन सारे सिंबल्स को देखने वाले हैं और ये भी देखेंगे कि उनको कहाँ पे और कैसे इस्तेमाल किया जाता है, यूज़ किया जाता है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो में भी अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए हमारे सिंबल्स को देखते हैं और सबसे फर्स्ट सिंबल देखते हैं जो कि है स्टार्ट और एंड सिंबल। इसको क्या है, ये इसको टर्मिनेटर सिंबल भी कहा जाता है ना, मतलब इस सिंबल को हम यूज़ करते हैं सबसे फर्स्ट में और सबसे लास्ट में। मीन्स यहाँ से हमारे प्रोसेस की स्टार्ट होता है। मीन्स जो भी हम मैन्युफैक्चरिंग करने वाले हैं या जिस भी चीज़ का हम Flow chart बना रहे हैं वह यहीं से स्टार्ट होगा, इस सिंबल से स्टार्ट होगा। इसमें क्या है, एंड और स्टार्ट लिखा हुआ रहता है और इसके बाद फिर एरोस आते हैं, फिर हमारा स्टार्ट, हमारा Flow chart स्टार्ट होता है। इसके बाद जो नेक्स्ट सिंबल आता है वो है हमारा मर्ज सिंबल। मर्ज सिंबल जैसे कि यहाँ पे आप ट्रायंगल देख रहे हैं, अपोजिट साइड का ट्रायंगल है, ये मर्ज सिंबल होता है। इसमें क्या होता है, जब दो प्रोसेस होती हैं या कोई सब असेंबलीज होती हैं वो आगे जाके एक हो रही हैं, मीन्स दो डिफरेंट डिफरेंट स्टेशंस पे अगर काम चल रहा है और वो आगे जाके मर्ज होके सिंगल स्टेशन पे मर्ज हो जाए तो वो मर्ज सिंबल होता है। वो यहाँ पे इस तरह से डिनोट किया जाता है Flow chart में हमारे। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं जो कि है प्रोसेस। अब प्रोसेस का सिंबल है हमारा रेक्टेंगल का, है ना। यहाँ पे क्या होता है, ये रेक्टेंगल सिंबल जहाँ पर भी हम यूज़ करते हैं इसका मतलब होता है कि वहाँ पे हमारा कोई भी प्रोसेस चल रहा है, किसी भी कंपोनेंट के लिए या किसी भी टाइप का एक हमारा प्रोसेस रनिंग हो रहा है। ये हमारा प्रोसेस का सिंबल हुआ। फिर इसके बाद नेक्स्ट सिंबल जो है हमारा वो है डॉक्यूमेंट का। मीन्स जैसे कि अब यहाँ पे एक सिंबल आप देख रहे हैं, ये हमारा ना डॉक्यूमेंट का सिंबल है, लेकिन अगर हमको मल्टीपल डॉक्यूमेंट अगर करना है तो फिर यही सिंबल मल्टीपल टाइम्स, मतलब थ्री टाइम्स आ जाता है, तो ये मल्टीपल डॉक्यूमेंट का हो गया ना। या प्रिंटेड डॉक्यूमेंट और रिपोर्ट, ये रिपोर्टिंग या डॉक्यूमेंट का सिंबल हमारा हो गया। इसके बाद जो नेक्स्ट आता है हमारा है वो है डिसीजन सिंबल। मीन्स ये आप जैसे डायमंड शेप का देख रहे हैं, यहाँ पे हम डिसीजंस लेते हैं। जब Flow chart में हम यहाँ पे इसको यूज़ करते हैं, हो सकता है किसी प्रोडक्ट का इंस्पेक्शन के बाद इस सिंबल को यूज़ किया है, तो ये डिसीजन सिंबल, इसमें येस या नो लिखा जाता है या फिर ट्रू या फॉल्स, मतलब प्रोडक्ट सही है या नहीं है, या ट्रू है या फॉल्स है, कोई स्टेटमेंट इस टाइप का जहाँ पे यूज़ किया जाता है, को, कोई कंडीशन बनती है तो वहाँ पे डिसीजन सिंबल या डायमंड सिंबल का यूज़ किया जाता है। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट सिंबल है वो है इनपुट और आउटपुट सिंबल। मीन्स जब हम मटेरियल को इन कर रहे हैं या फिर मटेरियल प्रोसेस से आउट कर रहे हैं, मतलब आउटपुट ले रहे हैं, तो वहाँ पे ये इस टाइप का सिंबल का यूज़ किया जाता है, मतलब ये इनपुट और आउटपुट सिंबल होता है। Indicates the process of inputting and outputting external data. Means यहाँ पे डाटा हो सकता है, कोई मटेरियल हो सकता है जिसको हम इनपुट या आउटपुट ले रहे हैं। It is indicated by the shape of parallelogram. Means ये पैरेललोग्राम का शेप है, इनपुट या आउटपुट सिंबल को पैरेललोग्राम सिंबल से डिनोट किया जाता है। इसका जो हमारा नेक्स्ट आता है वो एनोटेशन या कमेंट सिंबल। मीन्स जैसे हमको कोई हमारी प्रोसेस चल रही है या फिर जैसे हमने लास्ट में मर्ज देखा या फिर कोई दूसरी चीज़ है, वहाँ पे हमको एक कमेंट डालना है ना, कमेंट डालना है तो हम उसको एनोटेशन इस सिंबल से करते हैं कि यहाँ पे इस टाइप के इंफॉर्मेशन हम यहाँ कमेंट में डाल रहे हैं। जैसे कि आ, जैसे हम रिमार्क डालते हैं, एक टाइप का ये रिमार्क का सिंबल होता है।
इसका जो हमारा नेक्स्ट सिंबल आता है वो है डिले। मीन्स ये डिले का सिंबल होता है। डिले किस लिए? वो हमारे प्रोसेस में ही डिले है। मीन्स हम जो प्रोसेस कर रहे हैं वहीं अगर डिले हो रहा है, मतलब वो हमारा बाय डिफ़ॉल्ट डिले है। जैसे कि हम इसको एक एग्जांपल समझे, जैसे कोई मटेरियल कोई प्रोसेस होके आया और वो हीट है, हम उसको कूल डाउन करना है तो वहाँ पे डिले हो रहा है, है ना। तो मीन्स वो प्रोसेस में ही है, हम उसको वो किसी रीज़न की वजह से डिले नहीं हो रहा है, मतलब वो प्रोसेस में ही है। उस अगर वहाँ पे ये डिले होता है तो इस सिंबल का यूज़ किया था, मीन्स वो प्रोसेस का ही एक पार्ट है, है ना। तो वो डिले हम इस सिंबल से डिनोट करते हैं। फिर आप ये नेक्स्ट देखते हैं जो कि है डाटा सिंबल। मीन्स यहाँ पे डाटा का इनपुट या आउटपुट होता है वो इस सिंबल से डिनोट किया जाता है। फिर इसके बाद जो नेक्स्ट आता है हमारा प्रिपरेशन सिंबल। मीन्स प्रोसेस से पहले अगर हमको किसी टाइप का प्रिपरेशन करना है मटेरियल के लिए या किसी अदर ऑपरेशन के लिए, तो इस टाइप का सिंबल यूज़ किया जाता है। प्रिपरेशन स्टेप मीन्स अगर इस सिंबल का हम Flow chart में यूज़ कर रहे हैं तो मीन्स मतलब, मतलब हमारा मटेरियल प्रिपेयर हो रहा है या फिर हमारी मटेरियल उस, आ, उस टेम्परेचर तक या उस प्रेशर तक को अचीव करने के लिए अभी प्रिपेयर हो रही है, तो इस टाइप का सिंबल हम यहाँ पर यूज़ करते हैं। फिर जो हमारा नेक्स्ट सिंबल आता है वो है डिस्प्ले सिंबल। इसमें क्या होता है, अब मशीन डिस्प्ले मीन्स हो सकता है हमारी मशीन पे कोई ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है, जैसे मान के चलिए सीएनसी पे कोई परफॉर्म हो रहा है, मशीनिंग परफॉर्म हो रही है, तो उसके जो पैरामीटर्स हमको डिस्प्ले पे शो हो रहे हैं ना, तो वहाँ पे इस टाइप का पैरामीटर सॉरी सिंबल शो होता है। जो भी चीज़ें हमको मशीन के डिस्प्ले पे या कहीं अदर भी डिस्प्ले पे शो हो रही हो तो वो इस टाइप का सिंबल यूज़ किया जाता है। इसका जो नेक्स्ट सिंबल आता है वो मैनुअल इनपुट सिंबल। इसमें क्या होता है, ये हम यहाँ पे मैनुअल है, मतलब हम मैनुअली वो काम कर रहे हैं, मतलब डाटा और information into a system. Means इसमें सिस्टम में हम डाटा या कोई इन्फॉर्मेशन या कोई अदर चीज़ें मैनुअली इनपुट कर रहे हैं, मतलब वहाँ पे ऑटोमेटिक नहीं हो रही हैं चीज़ें, है ना, हम वहाँ पे मैनुअल इनपुट कर रहे हैं। हो सकता है किसी मशीन के पैरामीटर सेट कर रहे हो, है ना, हो सकता है मशीन को जिस जिस भी पार्ट हमको मशीनिंग करना है, है ना, उसके डाटा हम मैनुअली फीड कर रहे हैं, तो वो यहाँ पे इस टाइप का सिंबल यूज़ किया था कि यहाँ पे, यहाँ पे मैनुअली इनपुट दे रहे हैं सिम्बल्स का। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट सिंबल आता है वो मैनुअल ऑपरेशन सिंबल। मीन्स यहाँ पे जो ऑपरेशन होना है वो हम मैनुअली करने वाले हैं। जैसे कि कोई फैब्रिकेशन इंडस्ट्री है, वहाँ पे चिपिंग करना है, वो मैनुअली होने वाली है, है ना। या फिर हो सकता है सरफेस फिनिशिंग में कहीं हो सकता है थोड़ा सा कहीं हमको इम्प्योरिटीज़ दिख रही है, मीन्स कहीं हमको कम लग रहा है कि सरफेस फिनिशिंग बराबर नहीं, तो हम उसको ग्राइंडर से या फिर एमरी पेपर या फिर रफ व्हील से थोड़ा सा मैनुअली करें, तो ये मैनुअल ऑपरेशन हुआ, तो वहाँ पे इस टाइप का सिंबल यूज़ किया जाता है। फिर इसके बाद आता है फ्लो लाइन सिंबल। मीन्स यहाँ पे जो होता है वो एक बॉक्स, मतलब एक सिंबल से दूसरे सिंबल में डायरेक्शन शो करने के लिए फ्लो लाइन एरो का यूज़ किया जाता है। ये दोनों साइड में हो सकता है, मतलब यूनी डायरेक्शन और बाई डायरेक्शन, मतलब दोनों साइड में सिंगल डायरेक्शन और दोनों बहुत साइड डायरेक्शन भी हो सकते हैं। हो सकता है जैसे कि मान के चलिए हम इंस्पेक्शन कर रहे हैं, है ना, अब इंस्पेक्शन कर रहे हैं तो एक साइड में एरो आ रहा है, ठीक है, कि भाई इंस्पेक्शन के बाद इस साइड प्रोसेस जा रही है, लेकिन वहाँ पे जैसे हम डिसीजन सिंबल का डालेंगे कि भाई अगर ओके है तो नेक्स्ट में चला जाएगा, और अगर नॉट ओके है मीन्स रिजेक्ट हो रहा है तो फिर वो रिटर्न जाके फिर से उसका प्रोसेस होना है।
तो इस टाइप के फ्लो लाइंस का हमको एक बॉक्स से, सॉरी, एक सिंबल से दूसरे सिंबल या एक प्रोसेस से दूसरा या एक ऑपरेशन से दूसरे ऑपरेशन में ट्रांसफ़र करने के लिए फ्लो लाइंस का यूज़ किया जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी के साथ आज के वीडियो को ख़त्म करते हैं। हमने काफ़ी सारे वीडियोस बनाए हैं फैब्रिकेशन, मैन्युफैक्चरिंग, सप्लाई चेन पे, आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। Thank you friends, thanks for watching.